असलाम अलेकुम वीवर्ट इस वक्त हमदर युवस्ट्री के अंदर मौजूद है हमासा ऐसा ग्रूप मौजूद है जिनसे हमारी आइकॉनिक संदर की मुलाकात हुई थी और इन्होंने एक सौफ़ेट डिजाइन किया है जिसका तालुक मेडिकल इंडस्ट्री से आई एंसे बुषेट इन्होंने क्या डिजाइन किया है कैसे डिजाइन किया है और इनका सौफ़ेट क्या करता है स्लाम अलेकुम सबसे मेरे तो अपने इंट्रोड़क्शन दीजिए अपनों नाम बता तीजिए और किस उवर्टी से और पर प्रोजेक के बारे मैं बताईए क और कि लिए के अंतर नाम जेख एक को दो दोक्टर के पास स्लेशन आता है तो आपने यूजि आपके में चेक करते हैं इसका इसका इंटीड वाउन्दर्स बाउंद्री स्विए उस वाइव प्रीशं कॉरी से नाम अनृत्सा है को पर टोशल जया है कि इसमें हैं ट्यूमर इसके अंदर हमने जो है वो डेटा करेक्शन किये अइमर इमेज इसके त्यूमर था हमने उसके बाल इसको फिल्टर आउट किया है इमेज प्रोसेसिंग के टेक्निक है मीडियन फिल्टरेशन वो एपलाई किया है उसमें से सॉर्टेट पेपर नॉइस जो है वो डिमूब करने के बाद हमने जो है वो ट्यूमर की एजिस को डिड्रेक्ट करवाया है लेकिन हमारे जो मेन गोलता ने इस प्रोजेक्ट को लेके वो यह था कि हम हेल्दी और सिस्द सेल थे शुह सै क्योंज सेल टेक्निक करने पिल्लिबिड और जर्यक्षण के वाटाण बेसं सेल्टरिक्टों तो जैसे हम लोगों ने यहाँ पर शो किया है कि हमारा जो color map के थू हमारे regions हो जाएंगे कि हमारा occipital region है, हमारा temporal region है तो watershed basically हमें regions में ने देता है कि यह different regions है, आपके pixels के according उसके बाद हमने kamean clustering use किये, kamean clustering basically हमारी hierarchal format पर यूज करता है यूजटेर के कौन साथमारे, किस region में हो रहे हैं तो इस वाद हने तो भूंपोर्ष कर के ँज किंज हमारी थे हमारे थालाइब में यह है even भाणभ और हमारे प्रोजेक में यिसीदर हमने वे सेट्में भी टूमर एरिया कैना थाट पर पिक्सेल कहरें जो कि हमारे जितने भी हमेज हमें हम इस्टों भी हो घ्री बनाते हैं तो हमारे ग्रापिकल रिप्रेजन रेरी ओडिया किसी भी टॉनल डिस्ट्रिबुशन की तो उसमें जो भी variation आ रही होते हैं वो उस image pixel threshold value select कर लेते हैं अब जो भी हमारी threshold value से नीचे होते हैं उसको foreground और जो भी above होते हैं उसको background ले ले लेते हैं इसमें हमने numerical analysis भी किये जो कि आपको कर्शा पात्मा बताएं हमने numerical analysis किये basis of PSNR, MSC और SSIM इसमें PSNR होते हैं और MSC जो हमारा कम होता है इसमें हमने हर image पर बार अपलाए करकर देखा है कि हमारा data जो है वो loss तो नहीं हो रहा कोई या कोई issue बगारा तो नहीं है हमने इसकी पूरे parameters वगारा देखें कि हमारा सभी work कर रहा या work नहीं कर रहा इंटरम्स of market compatibility अगर बात करूं market compatible कितना है अगर इस तरह के projects का भी medical industry के लिए चल रहे है या मौजूद है या यह कोई नया idea है आपके से लोगे तो महाभी जो processing time है वो अभी तक बहुत ज्यादा है यह सारी चीज़ें noise उनके पास भी MR images में आता है वो भी सको remove करते हैं image processing के techniques के ठुरू ही करते हैं लेकिन वो basic processing के बाद यह वो data doctor के पास चल जाता है हमने higher order processing किये और इसकी time consumption काफी कम है तो इंशालला हमारा इराद है यह है कि हम इसको hospitals में जो है वो इंट्रोड्यूस करवाएं और पाकिस्तान के hospitals के अंदर इसको इंस्टॉल करें आप यह कहना चाले है कि in terms of efficiency यह बहतर है उन software से जो आज कल हमारी medical industry में इसका scanning time कम है और उसको आपको exact location exact bound exact size बता है तो जाहर उस इसके parameters भी हम लोग calculate कर चुक है quality degradation के जितने भी parameters है वो हमारे पास calculated है but हमारा इरादा यह है कि हम इसके थोड़ी सी और enhancement करें और इंशालला जल्द हम इसको market में इंस्टॉल करेंगे यह मैं thank you very much best of luck for your future यह मासरी ग्रूप था इंशालला नेक्स session में आपके साथ एक और नए project के साथ मुलाकात होती है thank you very much